लास्ट वीडियो में हमने न्यूमेरिकल्स डिस्कस किए थे डी एफ पे बेस्ड ऑन। इस वीडियो में भी हम कुछ न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे जो कि डीएफए के डिज़ाइन से रिलेटेड है। लास्ट वीडियो में आप लोगों को याद होगा कि मैंने इस डेसिमल नंबर जो कि थ्री से डिविजिबल हो उसके लिए डीएफए बनाना था। तो उसमें हमने बताया था कि कैसे डीएफए डिज़ाइन करने से पहले आपको स्ट्रेटजी अडॉप्ट करनी पड़ती है कि थ्री से डिविजिबल नंबर्स के लिए बनाना है तो देखना है कि जब हम थ्री से किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर, उसमें कॉन्सेप्ट लेते हैं रिमाइंडर का कि आप किसी भी नंबर को अगर स्मॉल एन से डिवाइड करो तो उसमें टोटल कितने अलग अलग तरह के रिमाइंडर मिल सकते हैं। तो zero one two three so on n minus one, मतलब एन से डिवाइड करेंगे तो एन डिफरेंट रिमाइंडर मिलेंगे जो कि ज़ीरो शुरू होगा और एन माइनस वन तक जाएगा। और हर एक रिमाइंडर एक स्टेट की जगह लेगा और एक साथ में इनिशियल स्टेट भी रहेगा। तो इस क्वेश्चन में इसी वजह से चूँकि थ्री से डिविजिबल की बात कर रहे थे तो थ्री से डिविजिबल होने के नाते टोटल थ्री रिमाइंडर और plus one initial state, four state लेके बनाया गया था। उसके बाद नंबर के, चूँकि डेसिमल नंबर है तो <clears throat> बहुत सारे नंबर्स बनते हैं इसमें, तो इस वजह से हम उनका कैटेगराइजेशन भी करते हैं, कैटेगराइजेशन बिहेवियर के हिसाब से कि किस तरह से कौन बिहेव करता है। तो आपने देखा था कि ज़ीरो थ्री सिक्स नाइन जो सिंगल डिजिट वाले नंबर थे वो एक ग्रुप में गए थे, वन फोर सेवन एक ग्रुप में गए थे, टू फाइव एट एक ग्रुप में गए थे। ये जो शुरुआत के नंबर हैं इन क्या रिमाइंडर यील्ड कर रहे हैं उस हिसाब से ग्रुप बना था। Zero three six nine pure three से डिविजिबल था, इस वजह से एक ग्रुप में है। वन फोर सेवन अगर थ्री से डिवाइड किया जाएगा तो वन रिमाइंडर आएगा, इस नाते एक ग्रुप में है। टू फाइव एट थ्री से डिवाइड करने पे टू रिमाइंडर देगा, इस नाते एक ग्रुप में है। तो इस तरह से इनका ग्रुपिंग किया गया था। और ग्रुपिंग करने के बाद हम लोग देखे थे कि इनिशियल स्टेट से एक इनिशियल स्टेट ये लेके और ये मान लीजिए Q one two remainder state है और ये वन रिमाइंडर स्टेट है। हालांकि क्यू वन की जगह क्यू टू भी आप नाम रखिए, इसमें लिख दिया गया है क्यू वन तो क्यू वन ही मैं लेके चल रहा हूँ, क्योंकि वन सब्सक्रिप्ट सब्सक्रिप्ट मतलब समझ लीजिए कि रिमाइंडर, लेकिन खैर क्यू ज़ीरो इनिशियल लिए हैं तो भी दिक्कत करेगा। फ़िलहाल ये समझिए कि ये टू रिमाइंडर स्टेट है, ये वन रिमाइंडर है और ये ज़ीरो रिमाइंडर स्टेट है। ज़ीरो रिमाइंडर स्टेट हमेशा आपका फाइनल स्टेट होगा इसमें, इस तरह क्वेश्चन में। और इनिशियल स्टेट जो आपका रहेगा वो एक चीज़ जानिए कि इनिशियल स्टेट की तरफ कोई भी एज जाएगा नहीं, इनिशियल स्टेट से केवल एज आएंगे। तो वन फोर सेवन लेवल करते हुए वन रिमाइंडर पे और two four five eight level करते हुए क्यू टू रिमाइंडर स्टेट पे और zero three six nine level करते हुए ज़ीरो पे आपने फाइनल स्टेट पे कर दिया था, एज बना दिया था। रेस्ट आप देखें तो डबल डिजिट की जब बात किए थे तो one zero one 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 zero one four one zero one three one six one nine, ये सब जो नंबर हैं ये थ्री से डिवाइड करने के बाद चूँकि वन रिमाइंडर बनाते हैं या वन रिमाइंडर देते हैं, इस वजह से वन रिमाइंडर वाले स्टेट पे इनको आपने सेल्फ लूप बना के zero three six nine mention कर दिया था। इस तरह से आप हर एक स्टेट पे चेक करते हुए गए थे और वन से आप वन अगर पहली बिट है तो और नंबर क्या बनेंगे, इलेवन बनेगा, फोर्टीन बनेगा, सेवनटीन बनेगा। और ये सब नंबर जो हैं अगर आप थ्री से डिवाइड करें तो टू रिमाइंडर आएगा, इस नाते वन फोर सेवन लेवल करते हुए इधर बना दिया था। फिर इसी तरीके से ट्वेल्व फिफ्टीन एटीन और ट्वेल्व फिफ्टीन एटीन आपके डिविजिबल हो जाएंगे, तो इस नाते इस तरफ एज बना दिया था टू फाइव एट लेवल करते हुए। फिर आपका जो ट्वेंटी है, ट्वेंटी वन है, मतलब टू जिसका यूनिट प्ले टेंस पे टू है तो उससे ट्वेंटी बनेगा, ट्वेंटी थ्री बनेगा, ट्वेंटी सिक्स बनेगा, ट्वेंटी नाइन बनेगा। ये सब नंबर टू रिमाइंडर बनाएंगे। इस नाते आप टू वाले स्टेट से जो पहला बिट टू इसी स्टेट पे इनिशियल स्टेट से आते हुए मिला होगा, तो टू रिमाइंडर अगेन बना रहा है, इस नाते सेल्फ लूप बना दिया जीरो थ्री सिक्स नाइन। तो इतना करते पैटर्न समझ में आ जाता है कि जीरो थ्री सिक्स नाइन का सेल्फ लूप सब पे है, यहाँ पे भी है इसी नाते, क्योंकि जीरो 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 कितनी बार भी लिखें, एक पहला जीरो यहाँ से लेके आए, उसके बाद और भी जीरो हैं, जीरो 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 बहुत सारे जीरो हैं, तो भी वो जीरो ही होगा और डिविजिबल होगा, इस नाते सेल्फ लूप यहाँ बन गया। अब जीरो पे बना तो जीरो थ्री सिक्स क्योंकि एक साथ है, समझ जीरो थ्री सिक्स नाइन भी हो गया। फिर इसी तरीके से twenty one, twenty four, twenty seven, तो, तो टू वन फोर से वन फोर सेवन लेवल करते हुए आप इस तरफ एज बना दीजिए फाइनल स्टेट पे। Twenty two, twenty five, twenty eight ये सब वन रिमाइंडर देंगे, इस नाते यहाँ बन गया। फिर ऐसे ही आपका thirty one, thirty two, thirty thirty one, thirty two, thirty five, thirty eight के लिए आप बना देंगे टू रिमाइंडर पे ले जाके। तो इस तरह से फिर thirty three, thirty six, thirty nine है तो तो सेल्फ लूप आप ऑलरेडी यहाँ पे बनाए हुए हैं, इस नाते ये बनाने की ज़रूरत है नहीं। तो थर्टी नाइन तक जाते जाते ये डाई ये पूरा डिज़ाइन हो जाता है। बाकी नंबर के लिए आप केवल वेरिफिकेशन कर सकते हैं, बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक इसी तरीके से एक न्यूमेरिकल और भी है जिसमें कहा गया है design a finite automata which checks whether a given binary number divisible by three. तो डिविजिबल बाई थ्री बाइनरी नंबर के लिए बनाना है। तो यहाँ पे बाइनरी नंबर में हम चूँकि बेस टू होता है तो टू डिजिट यूज़ करते हैं, ज़ीरो और वन। तो ज़ीरो और वन यूज़ करने के नाते आप शुरुआत के जो नंबर बनेंगे, जैसे ज़ीरो हुआ सिंगल डिजिट बिट वाला, ज़ीरो वन सिंगल बिट, तो ज़ीरो यहाँ पे भी तीन ही रिमाइंडर स्टेट रहेंगे। एक इनिशियल स्टेट रहेगा जो कि इनिशियल स्टेट ये है, और वन रिमाइंडर स्टेट ये है, टू रिमाइंडर स्टेट ये है, और फाइनल स्टेट यानी कि ज़ीरो रिमाइंडर स्टेट ये है। तो ज़ीरो और वन ऐसे नंबर हैं, ज़ीरो ऐसा नंबर है जो कि डिविजिबल है थ्री, इस नाते एक यहाँ पे ज़ीरो मार्क करते हुए बना दिया आपने, पहला बिट और वन ने कर दिया। फिर उसके बाद टू बिट के नंबर बनाएंगे तो double zero zero one one zero one one ये बनेंगे। तो ज़ीरो आपको पहला बिट कहाँ पे मिला था, यहाँ पे मिला था। क्योंकि ये राइट टू लेफ़्ट चलते हैं, लेफ़्ट टू राइट चलते हैं, तो लेफ़्ट मतलब मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट पहले प्रोसेस होता है। तो ये ज़ीरो कहाँ प्रोसेस हो चुका है, यहाँ पे प्रोसेस हो चुका है। अब यहाँ से ही डबल ज़ीरो हो रहा है तो इसी नाते इस पर सेल्फ लूप बना देंगे, क्योंकि स्टेट तो चेंज करना नहीं, क्योंकि ज़ीरो रिमाइंडर स्टिल है, still it is in, so it will be still in zero remainder state. फिर अगर पहला बिट ज़ीरो है और नेक्स्ट बिट वन है तो इस ज़ीरो से ट्रांजिट करके वन रिमाइंडर स्टेट पे आएंगे तो वन बना देंगे यहाँ पे, मतलब ये चीज़ बना देंगे, वन रिमाइंडर स्टेट पे पहुँच गए वन लेवल करते हुए। फिर वन ज़ीरो था तो वन पहला बिट यहाँ पे आके मिला था तो ज़ीरो यानी कि टू रिमाइंडर स्टेट, और वन वन तो वन वन आपका फिर अगेन वन वन चूँकि डिविजिबल है, थ्री है डेसिमल इक्विवेलेंट इसका, इस नाते आप पहुँच गए उस जगह पे जो रिमाइंडर ज़ीरो स्टेट है। अगेन आप देखिए अगर थ्री बिट के नंबर बनाने चलें, जैसे one zero zero वन ज़ीरो वन और ट्रिपल ज़ीरो तो पहले ही बन जाएगा, ट्रिपल ज़ीरो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि डबल ज़ीरो आप एक बार लूप चल के बनाए, फिर एक बार और लूप चल के ट्रिपल ज़ीरो हो गया। लेकिन नॉन ज़ीरो वाले की बात करें, जैसे ज़ीरो ज़ीरो वन की ही बात करें, ज़ीरो ज़ीरो वन, तो एक बार यहाँ से गए, फिर एक बार ये लूप चले, फिर वन आप यहाँ पे ही आएंगे, वन ही इक्विवेलेंट रहेगा तो वो वन रिमाइंडर देगा। इसके बाद ज़ीरो वन ज़ीरो बनता है, तो ज़ीरो वन ज़ीरो भी टू ही है, तो ज़ीरो आप ऐसे आए, फिर वन इधर से आ गए और फिर ज़ीरो आप यहाँ चले गए, फिर ज़ीरो वन वन वो भी ऑलरेडी बना ही हुआ है, आप ऐसे ज़ीरो से आएंगे वन और फिर आप इस तरफ चले जाएंगे वन वन वापस फाइनल स्टेट पे। तो इस तरीके से ये सब बनेगा। लेकिन जब वन ज़ीरो ज़ीरो की बात करेंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो में देखिए पहला बिट वन आपको यहाँ पे मिला था, ज़ीरो आपका यहाँ पे मिला था, फिर अगेन ज़ीरो यहाँ पे, क्योंकि आप फिर अगेन वन ज़ीरो ज़ीरो एक्चुअल में फोर होता है, फोर थ्री से डिवाइड होता है तो वन रिमाइंडर आता है, वन रिमाइंडर बैक हो गया। तो इतना करते ही आपके सारे एजेस जितने भी रिक्वायर्ड ट्रेस करने थे वो सब ट्रेस हो गए, सारे एज बन गए। इसके बाद आप one zero one, one one zero, one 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 इन सब की चेकिंग करना है, केवल चेक कर सकते हैं कि वेरीफाई कर लीजिए, कोई भी एज आपको बनाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि शुरुआती दौर में सबसे पहले देखिए कौन सा एज बना था, ये बना था, फिर ये बना था, फिर वन जब आया था तो ये बना था, फिर वन ये आया था, पहला बिट वन था तो ये बना था, ये सब एज वहाँ तक बन गए थे। कोई भी एक्स्ट्रा एज आपको अब फिर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो इन सब क्वेश्चन में कि पहली चीज़ ये है कि आपको स्ट्रेटजी आपको लेनी पड़ती है। स्ट्रेटजी में मतलब कि रिमाइंडर, रिमाइंडर जो होता है क्या रहेगा, तो रिमाइंडर जो जो इसमें बनते हैं उसके हिसाब से आपको स्टेट लेने होते हैं। अगर रिमाइंडर आपके जैसे एन से किसी नंबर को डिवाइड करते हैं या सारे अलग-अलग अलग-अलग नंबर को डिवाइड करते हैं एन से, तो आपको एन माइनस वन मतलब ज़ीरो से लेके एन माइनस वन तक रिमाइंडर मिलते हैं। ज़ीरो मिलेगा, वन मिलेगा, टू मिलेगा, थ्री मिलेगा, इस तरह से so one up to n minus one तक रिमाइंडर मिलते हैं। और हर एक रिमाइंडर के लिए एक यूनिक स्टेट होता है, वही वो पहचानता है कि किस रिमाइंडर स्टेट में हैं हम, वो पावर उसके अंदर डिज़ाइन के थ्रू मिल जाती है। और एक इनिशियल स्टेट बनता है। तो यहाँ पे भी अब उसके बाद फिर जो है हम उन नंबर को लिस्ट करते हैं शुरू से, शुरुआत से, कि जैसे इसी क्वेश्चन में आपने ज़ीरो को पहले लिस्ट किया, फिर वन को, फिर दो दो डिजिट वाले नंबर लिस्ट किया, फिर दो दो डिजिट के बाद तीन डिजिट वाले नंबर ज़ीरो ज़ीरो से ज़ीरो ज़ीरो वन, हाँ, इसकी वैल्यू ज़ीरो के ही बराबर है, लेकिन आप पैटर्न बनाओगे क्योंकि ये पैटर्न बेसिकली ऑटोमेटा है क्या, पैटर्न पे बेस्ड आना है। तो even triple zero have same, same value as of zero, single zero या double zero, but we have to take in account again zero one zero zero one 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 zero zero one zero one, यहाँ तक जाते जाते जान लीजिए आपका डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। आप वेरीफाई अगर करेंगे तो देखिए जैसे ही आप अभी देखिएगा सारे एज आपके रेड कलर के यहाँ तक आते आते हो जाएंगे, यहाँ तक आते आते या यहाँ तक आते आते हो जाएंगे। उसके बाद केवल वेरीफाई आप कर लीजिएगा कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बाकी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जैसे आप इसको देखें ज़ीरो को, तो ज़ीरो देखिए सबसे पहले बना, क्योंकि रिमाइंडर ज़ीरो स्टेट ये आपका स्टार्ट स्टेट था, वन रिमाइंडर स्टेट था, टू रिमाइंडर स्टेट था और ये फाइनल स्टेट यानी कि ज़ीरो रिमाइंडर स्टेट था। तो सबसे पहले आप ज़ीरो बिट, अगर सिंगल बिट है वो भी ज़ीरो है, बना दिया, ये मतलब मार्क हो गया। अब देखिए यहाँ तक आते आते सारे रेड हो जाएंगे सारे एजेस। फिर वन पे ये हो गया वन रिमाइंडर स्टेट पे इसके लिए। फिर उसके बाद दो डिजिट की बात की डबल ज़ीरो, जैसे डबल ज़ीरो एक ज़ीरो पहला ज़ीरो, ये वाला ज़ीरो तो इनिशियल स्टेट से मिल ही गया है, जो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट या राइट लेफ्ट साइड में जो बिट होता है। और दूसरा ज़ीरो की बात आई तो सेल्फ लूप ये बन गया, क्योंकि स्टेट तो चेंज होना नहीं है, रहेगा वो ज़ीरो रिमाइंडर स्टेट में ही। तो देखिए वो भी एज मार्क हो गया। अभी देखिए चार एज और बचे हुए हैं जो मार्क नहीं है, अभी वहाँ तक आते आते सब मार्क हो जाएंगे। फिर ज़ीरो वन की बात करेंगे, पहला ज़ीरो आपका यहाँ से बना और वन जो है ये आपका यहाँ से बन जाएगा, क्योंकि ज़ीरो वन का इक्विवेलेंट वन होता है, तो वन रिमाइंडर स्टेट में पहुँच गया। फिर वन ज़ीरो वन ज़ीरो देखो ये वन से आप यहाँ पे आए और ज़ीरो आप कहाँ पे गए, इस जगह पे, क्योंकि वन ज़ीरो का मतलब टू होता है और टू रिमाइंडर टू देगा, इस नाते टू रिमाइंडर स्टेट में है। और वन वन, तो पहला वन आप यहाँ ये वन रिमाइंडर स्टेट पे आए थे और दूसरा वन आपका यहाँ पे हो गया। तो देखिए अब केवल एक एज बचा हुआ है। ट्रिपल ज़ीरो की जैसे बात की है, ट्रिपल ज़ीरो आपका यहीं से बन जाएगा, दो बार लूप, भाई पहला ज़ीरो ऐसे बना और दो, बाकी दो ज़ीरो यहाँ से बन जाएंगे। डबल ज़ीरो वन, एक बार ज़ीरो आप इनिशियल स्टेट से फाइनल स्टेट पे आने में बना, दूसरा फाइनल स्टेट पे लूप चल दिए और वन उसके बाद आप फाइनल स्टेट से वन रिमाइंडर स्टेट पे चले गए, वो भी ऑलरेडी बना हुआ है। ज़ीरो वन ज़ीरो, ज़ीरो वन ज़ीरो आप इनिशियल से फाइनल पे गए ज़ीरो लेवल के साथ, फिर फाइनल से आप वन रिमाइंडर तक गए वन लेवल के साथ, फिर ज़ीरो से आप चले गए टू रिमाइंडर तक, वो भी बना हुआ है। ज़ीरो वन वन तो ज़ीरो से आप इनिशियल से फाइनल पे आए, वो भी बना, वो पहले से बना हुआ है, सबसे पहले वही बना है। फिर वन, ये वाला वन जब प्रोसेस करने के लिए आप फाइनल से वन रिमाइंडर वो भी ऑलरेडी बना चुके हैं। फिर अगेन वन, तो आप फिर बैक ट्रैक हो जाएंगे one remainder to final state. फिर वन डबल ज़ीरो की बात कर रहे हैं, तो वन वन आप इनिशियल से आए वन रिमाइंडर पे, फिर वन रिमाइंडर से टू रिमाइंडर पे वन ज़ीरो पे गए, फिर टू रिमाइंडर से फिर अगेन वन रिमाइंडर वाले पे आ गए। तो ये आते आते देखिए सारे एजेस बन गए। बाकी वन ज़ीरो वन देखिए आप टेस्ट कर लीजिए, one zero one, one one, one one, one zero, one one zero, one one one. अब आप इन सब के लिए एक भी एज बनाने की ज़रूरत नहीं, अपने आप वो काम करेगा। वन ज़ीरो वन जैसे है, one zero one, one one zero, one one one, तो वन पहला वन ऑलरेडी बना हुआ था ये एच, वन ज़ीरो तो ज़ीरो आप यहाँ पे गए वन ज़ीरो वन, और वन जो है आपका देखिए हाँ एक बचा हुआ था वन ज़ीरो वन, ये वाला सेल्फ लूप, तो एक ये आते आते पूरा बन गया, इस पे लूप बना हुआ है फाइव, मतलब ये नंबर फाइव के बराबर है टू रिमाइंडर। लेकिन अब कोई एज बचा नहीं है, ये कि बच गया था वो भी देखिए बन गया। One one zero, one one zero देखिए वन फिर वन फिर ज़ीरो, कोई एज नहीं बनाना पड़ा। ट्रिपल वन तो वन वन फिर वन, कोई एज नहीं बनाना पड़ा। तो कोई भी एज अब आपको इसके बाद नहीं बनाना पड़ेगा, सारे नंबर प्रोसेस हो जाएंगे चाहे जितने बिट के नंबर हों। तो इस स्ट्रेटजी से जब आप डिज़ाइन करेंगे तो आपका डिज़ाइन सही से भी होगा और समझ में भी आएगा और बदलेगा क्वेश्चन तो वहाँ भी कर ले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसी में है, जो कि डिविजिबिलिटी पे नहीं बेस्ड ऑन है, डिज़ाइन करना एक फाइनाइट ऑटोमेटा जिसमें इवन नंबर ऑफ जीरोज़ हों और इवन नंबर ऑफ वन हों। तो जैसे ज़ीरो और वन कैटेगरी करिए, इसमें ज़ीरो वन की संख्या जो है वो केवल है, किस ऑर्डर में आ रहे हो ज़ीरो वन उससे नहीं मतलब है, उनके संख्या से मतलब है। तो क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है, नंबर ऑफ ज़ीरो ऑड हो सकता है, वन भी ऑड हो सकता है, नंबर ऑफ ज़ीरो ऑड हो सकता है, वन इवन हो सकता है, नंबर ऑफ ज़ीरो आपके इवन हो सकते हैं और वन ऑड हो सकते हैं, नंबर ऑफ ज़ीरो इवन हो सकता है और नंबर ऑफ वन भी इवन हो सकता है। तो चार ये संभावनाएं हैं।
इन चारों संभावनाओं पे हमारा डायग्राम है। तो अब देखिए जिसमें एक भी ज़ीरो नहीं है और एक भी वन नहीं, सबसे छोटी स्ट्रिंग क्या बनेगी? नल। बाकी सब में नल स्ट्रिंग नहीं थी, क्योंकि बाकी सब में न, जब तक कोई नंबर आप नहीं दोगे तब तक डिवाइड क्या करोगे? डिवाइड करने के लिए हमें नंबर होना चाहिए हमारे पास। नल तो कोई नंबर है नहीं, तो इसी नाते बाकी तीन क्वेश्चन में नल नहीं था, कहीं पे भी नल नहीं था। नल मतलब लैंग्वेज के अंदर नहीं था। इसी नाते initial state final state different थे, चाहे आप यूनरी नंबर को थ्री से डिवाइड करने की बात किए या बाइनरी को या डेसिमल को। ये समझने की बात है कि कहाँ पे इनिशियल स्टेट फाइनल स्टेट बनाना, मतलब सेम स्टेट रखना ज़रूरी है, कहाँ पे नहीं है, कहाँ पे नहीं रखा जाता है, कहाँ पे रखा जाता है। ज़रूरी होती है और सीधा दो ही बातें होती हैं, या तो हमारी वो ज़रूरत होती है कि इनिशियल और फाइनल एक रखना है, और दूसरा होता है कि नहीं रखना है। ये बीच में कोई भी चीज़ नहीं है। Strictly to put to have same initial and final state and strictly prohibited initial and final state are different. Initial final state same तभी होंगे जब हमारा ऑटोमेटा नल को एक्सेप्ट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। अब आप नंबर नंबर डिविजिबिलिटी की बात कर रहे हैं, नल मतलब होता है ऐसी स्ट्रिंग जिसके अंदर कोई करेक्टर नहीं है। तो जब बताइए कोई करेक्टर नहीं रहेगा, कोई नंबर नहीं रहेगा, तो आप किस चीज़ को डिवाइड करेंगे? इस नाते आपके पिछले तीन क्वेश्चन के अंदर इनिशियल और फाइनल स्टेट अलग-अलग थे, लेकिन यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन एक काउंट पे है कि संख्या काउंट करनी है, कितने करेक्टर ए वाले हैं, कितने करेक्टर बी वाले हैं, और वो इवन होना चाहिए। तो चार तरीके, चार ऑप्शन बन रहे हैं, जिसमें से हमारे लिए एक्सेप्टेड ये है केवल, बाकी सब रिजेक्टेड होना चाहिए। बाकी सब रिजेक्टेड होने का मतलब ये है कि ऐसी संभावनाएँ वाली स्ट्रिंग हमारे प्रोसेस के दौरान दिखेंगे ज़रूर, मतलब इंटरमीडिएट स्ट्रिंग रहेंगी वो सब, लेकिन वो रिजेक्टेड रहेंगी। मतलब कहने का है कि वो नॉन फाइनल स्टेट पर जाकर बनेंगी। फाइनल स्टेट पे जाकर केवल इवन इवन वाले बनेंगे, बाकी सब नहीं बनेंगे। तो ये सब बातें जब आप दिमाग में रखेंगे तभी डिज़ाइन करते वक्त आप उसको कंसीडर कर पाएंगे, नहीं तो गलत बन जाएगा।
तो हमें क्या ध्यान में रखना है कि इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट कहाँ पे एक ही रहेंगे, कहाँ पे नहीं रहेंगे। अब चूँकि इवन नंबर की बात हो रही तो ज़ीरो जो होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट इवन नंबर होता है। तो इस वजह से ज़ीरो जिसमें जिसमें ए और बी के काउंट ज़ीरो और वन के काउंट ज़ीरो ज़ीरो होंगे मतलब एक भी ज़ीरो नहीं रहेगा, एक भी वन नहीं रहेगा, वो स्ट्रिंग नल के बराबर होगी। नल मतलब यहाँ पे इस सेंस में zero to the power zero, one to the power zero, तो एक भी करेक्टर नहीं है तो ये स्ट्रिंग इस वजह से इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट, अब चूँकि ज़ीरो इवन नंबर है ये भी वैलिड स्ट्रिंग रहेगी, यानी नल वैलिड स्ट्रिंग रहेगी। बाकी तीनों क्वेश्चन में नल इनवैलिड स्ट्रिंग था, इस नाते इनिशियल और फाइनल का कोई अस्तित्व ही नहीं था। फाइन वो इन इनिशियल और फाइनल अलग अलग स्टेट थे और नल कहीं पे एस पे तो आता ही नहीं है डीएफए के डिज़ाइन में। तो यहाँ पे ये जो इनिशियल और फाइनल स्टेट एक ही स्टेट है, और सिर्फ एक ही कारण है कि हमें नल स्ट्रिंग को इंक्लूड करना है कि null is equal to zero to the power zero, one to the power zero, जो कि नंबर ऑफ ज़ीरो और नंबर ऑफ वन को काउंट करके बताते हैं कि एक भी ज़ीरो एक भी वन नहीं है। दूसरी चीज़, अब आप देखिए इस क्वेश्चन के अंदर कि अगली स्ट्रिंग क्या बनेगी जिसमें सिर्फ एक ज़ीरो हो और या सिर्फ एक वन हो। तो zero to the power one और one to the power zero एक तरीके से, और ये इसी तरीके से one to the power one और zero to the power zero हुआ। तो ये दोनों के दोनों स्ट्रिंग जो हैं इनवैलिड स्ट्रिंग हैं, मतलब किसी स्टेट पे जाके ये दिखेंगे ज़रूर, बनेगा, फॉर्म होगा, लेकिन ये नॉन फाइनल स्टेट पे फॉर्म होगा। मतलब कोई ऐसी स्ट्रिंग जो जिसमें काउंट ज़ीरो का एक हो, वन का एक भी ना हो। तो देखिए सबसे पहले आपने बनाया इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट को एक स्टेट कर दिया क्योंकि नल हमें रखना है। अब आप इस स्ट्रिंग के लिए जुगाड़ किए तो ये स्टेट एक बनाते हुए एज लेबल ज़ीरो कर दिया। इसी तरह से इसके लिए आपने सोचा तो ये कर दिया लेबल। तो दो एस आप तुरंत फॉर्म करोगे, दो अलग अलग स्टेट और बनाओगे, बाकी चार स्टेट तो बनेंगे ही बनेंगे क्योंकि वो मैंने कॉम्बिनेशन बताया था। ज़ीरो और वन के नंबर काउंट के हिसाब से odd even odd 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 even odd और इवन इवन, चार सिचुएशन थी। इस चार सिचुएशन के नाते चार स्टेट बनेंगे, वो चार स्टेट आपने बना दिए और देखिए उसमें से तीन बन गए। इनिशियल पहले ही बन गया और फाइनल जो है आपका इनिशियल फाइनल एक ही था और साथ में जिसमें ज़ीरो आड है मतलब एक है और वन की भी संख्या एक है, वो भी एक, एक बन गया। अब आप डबल ज़ीरो की बात करेंगे तो डबल ज़ीरो जैसे कोई स्ट्रिंग ये है, ज़ीरो पे पावर टू, वन पे पावर ज़ीरो, तो इसको भी आप देखिए क्योंकि ये इवन नंबर है और जिसमें ज़ीरो, अब ये दोनों सिचुएशन को देखिए, दोनों सिचुएशन ये हैं कि दो और टू और ज़ीरो का कॉम्बिनेशन है, टू और ज़ीरो मतलब नंबर आप ज़ीरो टू है, वन की संख्या ज़ीरो है। तो ये ज़रा दिमाग लगा के देखिए, two and zero have different values, are different values, but they have similarity on the basis of two and zero are even number. तो इसी नाते बैक ट्रैक होके ये ज़ीरो इवन स्टेट पे पहुंच गया जिसमें एक्सेप्टेबिलिटी की बात है। ये एक तरीके से जो ये स्टेट है ये इस स्टेट की तरह भी काम कर रहा है कि दोनों की संख्या इवन इवन है। ये जो स्टेट है ये स्टेट इस तरह से काम कर रहा है कि ज़ीरो की संख्या आठ है और वन की संख्या जो है वो इवन है। ये भी ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पे आने पे जब बना एक बार तो आप देखिए किस स्ट्रिंग की बात किए थे, इस स्ट्रिंग की बात किए थे, ज़ीरो पे पावर वन, वन पे पावर ज़ीरो। तो ये क्या था, ये ज़ीरो ऑड की ज़ीरो की संख्या, ज़ीरो की संख्या जो थी वो इवन थी, उल्टा मैंने लिख दिया है, सॉरी सही लिखा है। ज़ीरो की संख्या, ज़ीरो की संख्या आठ थी और वन की संख्या इवन थी। तो ये, ये स्टेट इस तरह से पहचाना गया। और जैसे ही आप ज़ीरो स्क्वायर वन ज़ीरो किए तो ये स्टेट दोनों इवन था, दोनों, दोनों के काउंट इवन थे, इस नाते देखिए बैक ट्रैक होके ज़ीरो लेवल के साथ बन गया ये। और ये जैसे ये स्टेट है, ये स्टेट देखिए क्या है, ये ऐसा स्टेट है जिसमें दोनों के काउंट ऑड हैं, दोनों के काउंट ऑड हैं। इसी तरीके से ये वाला जो स्टेट है, ये स्टेट, यह स्टेट अब एक जो कॉम्बिनेशन बच रहा अपने आप हो जाएगा जिसमें ज़ीरो की संख्या इवन है और वन की संख्या ऑड है। ये बड़ा बहुत ही अच्छी बात आपको समझ में आ रही होगी क्योंकि क्वेश्चन में वेरिएशन कर देता है, अभी हम बताएंगे, उसको डिस्कस करेंगे। तो यही सेम क्वेश्चन आपका अलग-अलग तरह के क्वेश्चन के सेम डायग्राम अलग-अलग क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। बस आपको इनिशियल को जो है, जो इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट है उसमें डिस्टिंग्विशिंग करनी रहेगी। मतलब इनिशियल तो जहाँ है वही रहेगा, लेकिन फाइनल बस आपको रोटेट करना रहेगा, चेंज करना रहेगा। जैसे आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि आपको ऐसा बनाना है जिसमें ज़ीरो की संख्या आठ हो, वन की संख्या इवन हो, तो आप इस स्टेट को फाइनल बना दीजिए।
इस स्टेट को मतलब इस स्टेट से रिलेटेड जो स्टेट है वो फाइनल हो जाएगा। जब आपसे कहा जाए दोनों ऑड हो तो इसको फाइनल बना दीजिए। जब आपसे कहे कि ज़ीरो की संख्या इवन रखनी है, वन की संख्या ऑड रखनी है तो इसको फाइनल बना देंगे। तो यही सेम, और वो जो इनिशियल फाइनल शुरू में था वो सिर्फ इनिशियल रहेगा। जो जब इनिशियल और फाइनल दोनों एक सेम कब रखेंगे, जब दोनों को इवन कहेगा। तो यही देखिए सेम डायग्राम अलग-अलग तरह के क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। बस बस केवल आपको फाइनल अलग-अलग जगहों पे रखना रहेगा। तो अभी लास्ट में एक बार और रिपीट कर दूंगा या अगले वीडियो में उसको कुछ बता दूंगा। अभी फ़िलहाल इस क्वेश्चन को देख लीजिए। तो ये जो है क्वेश्चन, इसमें जीरो जीरो पे पावर टू, वन पे पावर जीरो पे हो गया था। अगर मान लीजिए जीरो वन वन होता तो जीरो वन वन आप खुद देखिए, zero zero one, zero one क्या चीज़ है, जीरो वन है आपका दोनों ऑड हैं तो सीधा लूप आप इस तरह पेज बना दीजिए। जीरो वन वन कहता है तो मतलब zero one to the power two, तो निश्चित तौर पे इस करस्पॉन्डिंग स्टेट पे जिसमें वन इवन है उस पर बैक ट्रैक होके वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि जीरो वन तो आप लेके यहाँ पे आए थे तो उस जगह चले गए। फिर आपसे कहता है कि zero zero one, zero zero one यानी जीरो पावर टू वन, यानी कि जीरो जिसमें इवन हो, यानी कि यहाँ पे चले आए। और अगर आपसे कहता है कि नहीं जीरो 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 वन, तो फिर ऑड वाले सीधा पहुँच जाएंगे जिसमें दोनों ऑड हों। फिर आपसे कहता है नहीं जीरो जीरो वन वन, तो आप जिसमें जीरो जीरो था, जीरो जीरो कहाँ पे था, जीरो जीरो वन वन, अब ये वाला कहाँ मिला था, यहाँ पे आके मिला था, इस स्टेट पे आके मिला था। और वन बढ़ाना तो इवन इवन जिसमें दोनों पे रहेगा वहाँ पहुँच जाएंगे। तो <laughs> मैं अभी इस क्वेश्चन को अगले वीडियो वीडियो में भी डिस्कस करूँगा, लेकिन आप लोगों को समझ में आया होगा कि कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए स्ट्रेटजी बनानी रहती है। आप लोग एक बार खुद से ट्राई करिएगा और मैं इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा और नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगा। धन्यवाद।